जॉनी डांगरे जी, गुरुजी मैंने कथा में सुना है कि कुत्ते को छूने मात्र से भी पाप लगता है, क्या ये सही है? मैंने चार कुत्ते पाल रखे हैं, क्या करूं? देखिए, कुत्ते को छूने से पाप, जो साधु जन है, जो देखिए भगवान में लगे हैं, जिनका मन भगवान में लगा है, वो लोग तो भगवान में ही लगे हैं। दो प्रकार के लोग समाज में हैं, एक वो लोग हैं जो सब में भगवान को देखते हैं, तो सब में भगवान को देखते हैं इस भाव से आपके, हम एक संत जी थे हमारे यहाँ, वो संत जी कुत्ते पालते नहीं थे, पर वो संत जी सबसे प्यार करते थे। तो वहाँ बिल्ली भी रहती थी और कुत्ता और बिल्ली एक साथ रहते थे। मेरी आंखों के सामने की घटना है, मैं भी उस आश्रम पर रहा हूँ। कुत्ते और बिल्ली साथ में रहते थे, दोनों खाते पीते थे। संत जी थे ना, खिला पिला देते थे, घृणा नहीं थी, नफरत नहीं थी किसी से, संत भाव था उनका, सब में ईश्वर का भाव था। परंतु हम गृहस्थी लोग हैं, हम गृहस्थियों को क्या करना चाहिए? देखिए, कुत्ते जो होते हैं मलमूत्र भी चाट लेते हैं, गलत चीज़ें भी खा लेते हैं, फिर वो आपके पास आए और आपके, आपको टच कर दिया और आप पूजा की तरफ जा रहे हैं, तो आप अशुद्ध हो जाते हैं। इस भाव से कुत्ते का स्पर्श वर्जित माना गया है। पर आप बांधें ना कुत्ते को, कुत्ते की रोटी जरूर डालते रहें दूर से, छूने की जरूरत नहीं है। भाई आज देखिए कोरोना के कारण तो लोग इंसान इंसान को नहीं छू रहा है, क्योंकि बैक्टीरिया है, कभी भी आ सकते हैं। तो कुत्ते तो सत, बहुत सारी जगह जाते हैं, अच्छी जगह बुरी जगह सबसे मिलते हैं, उनमें पता नहीं कौन से वायरस हों, बैक्टीरिया हों और जो आपको नुकसान पहुंचा दें, इस दृष्टि से भी नहीं छूना चाहिए। पर पाल रखा है आपने, कोई बात नहीं, भगवान का चिंतन करिए, द्वार पे उनको रखिए, घर के अंदर मत रखिए उनको। द्वार पे ही कुत्ता शोभा देता है। गौ माता घर के अंदर होनी चाहिए, गौ सेवा करना चाहिए, गौ माता दूध देती है, गौ माता पालन करती है हमारा। आपके घर रोटी की व्यवस्था ना हो तो गौ माता आपको मरने नहीं देगी, अपना दूध पिला के आपको जिंदा रखेगी। पर कुत्ता आपको जिंदा कैसे रख सकता है? इसलिए, इसलिए हमारे यहाँ गौ पालन की विधा तो रही है, कुत्ता पालन की विधा नहीं रही है। कुत्ते को गली मोहल्ले में घूमने दीजिए, उनकी आज़ादी उनसे मत छीनिए। हाँ, कल आज आपने उनको बांध, बांध के रखा है, कल वो आपको बांधेंगे फिर, तो वो सब गलत मैसेज जा सकता है। इसलिए आप पाले हैं तो द्वार पे ही रखिए, बाकी आप समझदार हैं। टच करना पाप नहीं है, पर फिर भी एक स्वच्छता की दृष्टि से ये बात कही जाती है कि टच ना करें। अब आपने तो पाल ही रखा है तो स्वाभाविक सी बात है कि वो शुद्ध ही होंगे, ठीक है। पर मांसाहारी जीव है, कुत्ता तो मांस खाता है, मांसाहारी जीव है, तो मांसाहारी जीव का स्पर्श इसलिए वर्जित बताया गया है कि हम तो दाल चावल रोटी वाले लोग हैं, भगवान की पूजा करने वाले लोग हैं, मांसाहारी जीव को छुएंगे तो नहाना पड़ेगा, ठीक बात है।